अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bakra Eid special crispy mutton fry की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। जितना इजी ये बनाने में है उतना ही टेस्टी ये खाने में भी है। तो जब आप इसको घर पर बनाएंगे, सबको खिलाएंगे तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो crispy mutton fry बनाने के लिए हमने यहाँ पर 800 ग्राम mutton ले लिया है। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। यहाँ पर हमने थोड़े बड़े पीस रखे हैं, आप चाहें छोटे पीस भी ले सकते हैं, जैसे चाहें वैसे ले सकते हैं। अब इसको हमने बॉईल करना है तो एक प्रेशर कुकर में mutton ऐड कर देंगे और अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून नमक और आधा कप इसमें पानी ऐड करना है और सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी की क्वांटिटी हम कम ही रखेंगे क्योंकि हमें 80 परसेंट तक mutton को कुक करना है। बाकी 20 परसेंट जब हम फ्राई करेंगे तब ये कुक हो जाएगा। अब लिड लगा देंगे, एट आठ विसिल ले लें आप हाई फ्लेम पर। उसके बाद फ्लेम को बंद कर दें। जब प्रेशर कुकर ठंडा हो जाए तब इसको हमने खोल कर देखना है। तो प्रेशर कुकर यहाँ पर ठंडा हो चुका है, खोल कर देखेंगे तो देखिए mutton यहाँ पर 80 परसेंट तक कुक हो चुका है। अगर इसमें पानी रह भी जाए तो आप हाई फ्लेम कर कर इसको ड्राई कर लीजिए इस तरह से। तो इसको साइड कर देंगे ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर इसका मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो पहला हम आधे mutton का मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो इसके लिए टू टेबल स्पून दही ऐड कर देंगे। अब कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। तो यहाँ पर हमें लेना है हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून कसूरी मेथी का पाउडर। आप कसूरी मेथी को रोस्ट कर लीजिए, इस तरह से पाउडर बना लीजिएगा। और अब इसमें ऐड करना है कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पर टू टीस्पून यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ। अगर कम लगे तो आप एक टीस्पून और ऐड कर लीजिएगा। थोड़ा सा हम वन फोर टी स्पून के करीब नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमने mutton में बॉईल करते वक्त प्रॉपर नमक डाला है, तो थोड़े से मसालों के लिए सिर्फ नमक ऐड कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये मसाला ड्राई लगे थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा, तब इस तरह से मिक्स कर लीजिएगा। अब इसमें आधा mutton ऐड करेंगे जो हमने बॉईल कर कर रखा हुआ है, आधा हम बचा कर रखेंगे, बाद में किस तरह से दूसरा हमें mutton fry करना है वो भी देख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें ऐड करेंगे आधा लेमन जूस। तो आप मसालों के साथ ही जब आप मसाले मिक्स कर रहे हैं तभी लेमन जूस ऐड कर लीजिएगा। बस अच्छे से मिक्स करना है। और ये हमारा एक तरह का बन चुका है। ये mutton fry को हमने मैरिनेट कर दिया है। दूसरी तरह से देख लेते हैं कि किस तरह से हमें आधा mutton fry करना है। तो यहाँ पर एक बोल लेना है, एक एग लेना है और अब इसमें ऐड करना है हमें हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, वन फोर टी स्पून नमक। नमक हम बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। अच्छे से इसको बीट कर लेना है। तो यहाँ पर अच्छे से एग को हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें mutton ऐड करेंगे। ये बहुत ही कम मसालों के साथ, मतलब मसाला जाता ही नहीं है, बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बच्चे शौक से खाएंगे तो ज़रूर बनाइएगा। और अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। तो बस अब हमें mutton को फ्राई करना है। तो एक पैन रख लिया हमने, यहाँ पर ऑयल ऐड करेंगे। आप जितना चाहें उतना ऑयल ऐड कर सकते हैं क्योंकि हम फ्राई कर रहे हैं। ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है तो इसमें हमने mutton को ऐड कर देना है, mutton के पीसेस को इस तरह से, और दोनों साइड से अच्छे से इसको हमने फ्राई करना कर लेना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। हाई फ्लेम मत कीजिएगा वरना ये जल जाएगा। लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छा सा क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई कीजिए। अब देखिए mutton यहाँ पर एक तरह का फ्राई हो चुका है, इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो दूसरे टाइप का हम इसमें फ्राई करेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। ऑयल गर्म हो चुका था। अब अच्छे से दोनों साइड से इसको भी फ्राई कर लिया है। ये देखिए अच्छा कलर आ चुका है। लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कीजिएगा उलट पुलट कर कर। तो ये हमारा दो तरह का यानी टू टाइप्स का mutton fry बन चुका है। तो इसको सर्व कर लेते हैं ग्रीन चटनी के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और लच्छा प्याज के साथ थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कीजिए और बस इसका मज़ा लीजिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। हमेशा आप चिकन फ्राई तो खाते ही हैं, बट बकरा ईद पर इस mutton fry को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से लेमन जूस इस पर ऐड कीजिए और बहुत ही अच्छी तरीके से ये टेंडर हुआ है। ये देखिए इसको ग्रीन चटनी के साथ, ग्रीन चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दूसरी तरीका का भी देख लेते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा डिलीशियस बना है, बच्चों के लिए तो ये परफेक्ट है। तो अभी तक आपने अगर INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हाँ, अगर आपको बकरा ईद से रिलेटेड कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।